दोस्तों Amazon और Flipkart जैसी e-commerce website के नाम पर कुछ scammers जो है नही नही पार्टम जॉब वाली website को create किये जा रहा है और लोगों के साथ जो है इसमें scam भी किये जा रहा है मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ एक नया website refipkartmission.org की reality को और यहाँ पर आप देख सकते हो 80 रुपे मुझे मिला हुआ है website का link क्या था refipkart पढ़ने में ऐसा लगा है और यहाँ पर Amazon वगेरा लिखा हुआ है नीचे स्क्रॉल करने पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफिस देखने को मिलता है और इस तरीके से आप देख सकते हैं पैमेंट के प्रूफ को सो किया जा रहा है वही नीचे में पार्टनर उसके नाम लिखे हुए है recharge section 200 रुपे से लेकर के जो है maximum 50,000 तक का है यहाँ पर आप मेरा नंबर देख लिजिए 2023 इस तरीके के नंबर यहाँ पर register and login हो रखा है अब इस website को तो आपने देखे लिया एक और website आपको दिखाता हूँ amafibcardmission.com और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका interface same वही interface है वही 80 रुपे वही नीचे scroll करने पर कुछ payment के proof कुछ partners के नाम यहाँ भी मेरा mobile नंबर वही है 2023 और यहाँ पर आपके सामने वह website है फिलाहल यह website बंद हो चुकी है और यह screen recording जो है दो-तीन दिन पहले का है मैं आपको बता दो कि ऐसी website है आए दिन आती हैं लोगों के साथ स्कैम करती हैं बंद हो जाती हैं फिर नया कोई website चलो जाता है amafibcardmission.com को अब change करके refibcardmission.org कर दिया गया same number आप यहाँ से यहाँ भी login कर सकते हो और सभी चीजें हूपभू same है बिल्कुल भी पैसे को invest मत कीजिएगा इस तरीके की website है किसी भी e-commerce website से link नहीं है हो सकता है कि कुछ दिन बाद इसको भी बंद कर दिया जाए फिर से कोई नया website आपके सामने आएगा और same interface के साथ है ना तो इस तरीके के website उसे दूर रहें बिल्कुल पैसे को invest मत करें यहाँ पर unlimited task आपको मिलेगा और पैसे को आपसे invest करवाता रहेगा so finally इस awareness वीडियो से मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि website किसी भी e-commerce website से link नहीं है तो आपने पैसे को बिल्कुल भी investment आप मत करना अगर आपने अल्लेडी पैसे invest कर दिया है तो आपको cybercrime से help लेना है cybercrime.gov.in पर जाना है online एक cyber complaint कर देना है या फिर आप 1930 नंबर को भी dial कर सकते हो इसके साथ ही जो है आप Google पे फोन पे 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 टियम या अपने बैंक से भी help ले सकते हो कि सर जो transaction में ने किया है इसमेशाथ जो है fraud हो गया है इस transaction amount को please reverse करवा दीजिए बस यही दो तरीका है और हाँ इन scammers की बातों में बिल्कुल मत आईएगा ऐसे comments आपको देखने को मिल सकता है यह लोग खुद scammers होते हैं यह आप से पैसे को जो है recover कराने के नाम पर पैसा ले लेंगे और उसके बाद आपको block कर देंगे तो बिल्कुल इन लोग की बातों में मत आईएगा चलिए मिलता हूँ next awareness वीडियो में अगर आपके साथ किसी भी तरीके का online में scam हुआ है तो जजानकारी को आप मेरे साथ share कर सकते हो मेरा Instagram आईडी और मेरा email आईडी आप सभी लोग को मिल जाएगा मेरे हरे की वीडियो की description में चेक कर लेना और share करना ताकि इस पर में एक awareness की वीडियो बना दूँगा जिसे किसी और के साथ वह scam नहीं हो और हाँ इस वीडियो को आप देख लेजिए अगर आपने इन वेबसाइटों से starting में विड्रॉल लिया है तो इसकी वज़े से आपका bank account भी freeze किया जा सकता है डीटियल में पता है वहाँ इस वीडियो में देख लीजेगा और चैनल पर पहली बार आए तो भाई सबस्क्राइब कर लीजेगा डेली बेसिस पर आपको awareness की जनकारियां विडियो के मादियम से मिलता रहेगा चली मिलता हूँ नेक्स्टर विडियो में थेंक्यो सो मज